तो सबसे पहले तो आप हमें बताइए आपने ये प्रावधान लाया क्यों? किस लिए? किस स्टेज पे आप तैक करेंगे कि वो टेरिरिस्ट है? अगर हाफिस साइद है तो टेरिरिस्ट है, अगर गोट से है तो टेरिरिस्ट है, लेकिन आप में हमत नहीं है, कहने की दोजास सेन्टालीस से आज तक आप लोगों में हमत नहीं है कहने की गोट से टेरिरिस्ट है, उन्नी सो सेटालीस है, उन्नी सो सेटालीस है, उन्नी सो आप किसको देखते हैं जिस नजरिये से देखते हैं वो टेरिरिस्ट हो जाता है और बड़ी दुख की बात है कि आज आप लोगों ने उन लोगों को कानू जेल में रखा हुआ है जो एकडेमिक्स है जो यूएन से फंडिंग लेते है जो सिवल एक्टिविस्ट है उनको काल आप notification से terrorist कहला दोगे और इस कानून में कोई ऐसी बाद है हमारा केवल इतना ही विरोध है आप बताइए किस आधार पे उसको आप terrorist कहोगे आपकी मंशाह होगी तो कह दोगे नहीं मंशाह होगी तो नहीं कहोगे और मैं आपको एक और बात बताओं इस कानून में दारा 153A and 15 53 Code of Criminal Procedure भी लिखित है जो communal activity करता है अंडर UAPA he can be declared to be a terrorist अब 2014 के बाद किन किन लोगों ने इस देश में 153A और 153B का उलंगन किया है कि आपने कभी सोचा कि उनको terrorist कहला आजा है आप कभी सोचेंगे भी नहीं दूसरा है आपके वल उन लोगों को terrorist दिखाएंगे जो आप के खिलाफ बोलेगा अब जे अन्यू में कुछ हो गया कुछ रॉआओं ने कुछ कर दिया उनको आप terrorist दिखा देंगे कही और यूनिवर्स्टी में कुछ हो गया किसी दलित ने कुछ कर दिया उस terrorist दिखाएंगे कोरेंगाओं में कुछ हो गया तो उन लोगों को आप terrorist कहला ही है आपको यहां बताना पड़ेगा मैं ज्यादा वक्त नहीं लओंगा दो चार बातें आपके सामने का हूँ रखूँगा कि एक बात का हम आपको दाद देते हैं कि जहां तक आपकी बात है you get what you see and you see what you get लेकिन आप हम आपको एक आश्वासन देना चाहते हैं कि फ्रॉम हीर दिस साइड और सो यू विल गेट वाट यू सी हम जब जब आप ऐसे कानून इस तरह के प्रावधान लाएंगे क्योंकि आपका नजरिया कुछ और है हम यहां खड़े होकर विरोत करेंगे टिला लास्ट ब्रेथ आप हमारे पीछे सी बी आई लगा दो आप हमारे पीछे एडी लगा दो आप हमें जेल में भेज़ दो आप इंकम टैक्स लगा दो लेकिन यहां हम खड़े रहेंगे फरामा का विरोत हमने देखा है कि पिछले दिनों में किस तरह से आप लोगों के पीछे दुर अपयोग कर रहे हो कानूनों का चाहिए वो PMLA हो चाहिए ये कानून हो चाहिए कोई और कानून मतलब कि ऐसा लग रहा है हम इस देश में कि एक चेड़ा एक बिजनस्मेन सब कुछ केवल एक आदमी के नाम पे कोई दूसरा तो हमें दिखता ही नहीं है तो मैं आप से आगरे करूँगा ग्रे मंत्री जी के आप केवल न सोचिए के हम यहां चुप रहेंगे आपके पास मजॉरिटी है वहां भी है और यहां भी क्योंके अमर्जनसी हो जाती है कुछ लोगों के लिए तो मजॉरिटी नहीं रहती है यो भी हम जानते हैं लेकिन देखिए जो आतंक के शिकार रहे हैं वो कौन रहे हम लोग हमारे दो दो प्रहन मंतरी चले गए आतंक के वज़े से हमें वो पीडा हमारे चीफ मिनिस्टर साहब यातंक कवाद की वज़े से चले गए दुख है तो हमें है लेकिन हमें ये भी मालूम है ये भी मालूम है कि हमें कोई ऐसा कानून का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए यह भी हमें मालूँ और यहां सदन में बैठके हम कानून तो पास कर सकते हैं लेकिन सदन के बाहर जमीन पे क्या हो रहा है पर ग्रैमंत्री जी यह नहीं मालूम आपको उन लोगों की पीड़ा सोचिए जो उत्तर प्रदेश में अभी हुआ है एक फैमिली मार दी जो जम्मू कश्मीर में हुआ है जम्मू कश्मीर में हुआ है जो गुजरात में हो रहा था जो माराश्टरा में हो रहा था जब जब नाइंटीनेटी फाइल में जे कानून बना था ना टाडा का तो सबसे ज्यादा गिरफदार कहा हुए थे लोग गुजरात में आतंक पंजाब में था गिरफदारी गुजरात में थी आतंक पंजवाम में था गिरफदारी माराष्ट्रा में थी क्यों? वहां तो आतंक नहीं था लेकिन कानून का दूरुपयों हो रहा है मैं आप से इतना अग्राय करूंगा कि सदन को ये बता दीजिये एनाय की आपने बात की भाई साब एनाय में तो अल्रेडी कानून है अंडर सेक्शन 3 अंडर सेक्शन 6 अफ दी एनाय एक्ट अगि कि आगिbirds आप सेंग्पन मैं ऩास्ति अफ्वेश कि भी रख係 biblical च्क्षी बटीय की इननी से एन्हें फेन चेर प्रेंटारा वीमात को से इत कि वार्मेश एंडेन आप उर्ट सेंग्जिये Yes. It's just meaningless. It is unconstitutional. It will be struck down and it will come back to you and then you will have it and then have to send it to a standing committee on a side committee. Thank you very much. Thank you.